Hello children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फोर्थ क्लास के सब्जेक्ट इंग्लिश का Lesson 9 Dussehra को अच्छी तरह से रीड करना भी सीखेंगे और इसे इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना भी सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें ताकि आपको ये पाठ अच्छी तरह से क्लियर हो सके, क्योंकि बच्चों जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में वो सब लेसन में से ही होते हैं और अगर एक बार आप अच्छी तरह से ये लेसन रीड करना सीख गए तो समझो आप सभी क्वेश्चंस के आंसर इजीली दे पाएंगे। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करें, पूरा लेसन ध्यान से सुने और पढ़ें। और एक और बात, अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल online study hub को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Let's start lesson 9 Dussehra. Pre reading. First of all, look at this picture and say what the people are doing. बच्चों, सबसे पहले आप इस पिक को देखो और मुझे बताओ कि इसमें लोग क्या कर रहे हैं, क्या नजर आ रहा है आपको। हाँ, यहाँ पर देखिए एक लेडी है और वो क्या कर रही है, वो रंगोली बना रही है अपने घर के आंगन में, है ना। और यहाँ पर देखो ये मैन क्या कर रहा है, हम्म, दिए जला रहा है। और यहाँ पर देखो दो बच्चे भी दिखाए गए हैं और ये बच्चे क्या कर रहे हैं, ये आतिशबाजी कर रहे हैं, है ना। हाँ, तो बताओ बच्चों, अब यहाँ पर देखो एक बार नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं, इनके आंसर बताना आपको। पहले क्वेश्चन में तो पूछ लिया था मैंने कि पिक्चर को, आ, में लोग क्या क्या कर रहे हैं। सेकंड क्वेश्चन आया अब कि name the festival shown in the picture. Picture में जो फेस्टिवल दिखाया गया है उसका नाम बताओ, कौन सा नाम बताओ फेस्टिवल का। हम्म, दिवाली। दिवाली जो फेस्टिवल है उसी के ऊपर हम ऐसे करते हैं, क्या क्या काम करते हैं, दिए भी लगाते हैं अपने घर में, दिए जलाते हैं, आतिशबाजी करते हैं, घर में रंगोली बनाते हैं, है ना। दिवाली पर होता है ये सब। अब आगे है कि how do you celebrate this festival, आप इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट कैसे करते हैं। तो बताओ बच्चों क्या क्या करते हैं इस पर, हम्म, इस त्योहार पर। सुबह उठते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, नहाते धोते हैं, है ना। और उसके बाद हम घर में खाना यानी मिठाई वगैरह भी बनती है, अलग से डिशेस बनती है खाने की। रात को लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। ओके, आपके घर में भी जिस तरह से ये फेस्टिवल, दिवाली फेस्टिवल जो है जिस तरह से सेलिब्रेट करते हैं आप, वो अपने अनुसार यहाँ पर बता सकते हैं। आगे है which festival celebrates the victory of Lord Rama over Ravan. Ravan पर भगवान राम की विजय के रूप में किस त्योहार को सेलिब्रेट किया जाता है? कौन सा त्योहार है जो इसमें पूछा है कि रावण पर भगवान राम की विजय के रूप में मनाया जाता है? कौन सा त्योहार है पता है? वो है Dussehra. हाँ, वेरी गुड। अब देखो आगे है रीडिंग पार्ट, और अब हम Dussehra फेस्टिवल के बारे में पढ़ेंगे। सभी बच्चे ध्यान लगाकर जरूर सुनिए। India is a land of festivals and celebrations. Bharat उत्सवों और त्योहारों का देश है। सेलिब्रेशन होता है उत्सव में। One or the other festival is celebrated in some part of the country throughout the year. पूरे साल यानी वर्ष भर देश में, देश के विभिन्न भागों में किसी न किसी स्थान पर जो है वो एक या दो त्योहार यानी कि कोई न कोई, वन और द अदर का मतलब है कोई न कोई त्योहार मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। All festivals convey the message of love, brotherhood and unity. सभी त्योहार लव यानी कि प्रेम, ब्रदरहुड भाईचारे और यूनिटी होता है एकता, एकता का मैसेज देते हैं, एकता का संदेश देते हैं। They are celebrated by all Indians. वे सभी भारतीयों के द्वारा मनाए जाते हैं। Dussehra is an important festival. Dussehra एक इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण त्योहार है। It is also known as Vijayadashami. यह विजयदशमी के रूप में भी कहते हैं, यानी कि इसे या यह इसे विजयदशमी भी कहते हैं, ऐसे हो सकता है ये। It is usually celebrated in the month of October in the honour of Lord Rama's victory over Ravan, the king of Lanka. It is usually, यह आमतौर पर मनाया जाता है अक्टूबर के महीने में और लॉर्ड भगवान के सम्मान में। कौन से भगवान? Rama's victory over Ravan, Ravan पर भगवान राम की विजय के सम्मान में ये मनाया जाता है, यानी उसकी खुशी में अक्टूबर के महीने में ये मनाया जाता है। सबसे पहले आप इस पिक को ध्यान से देखो एक बार, क्या नजर आ रहा है आपको इसमें? हम्म, कौन कौन है बताओ? ये कौन है? ये है रावण। और ये कौन है? ये है भगवान राम। और दोनों का ही युद्ध हो रहा है है ना? हम्म तो यहाँ पर ये जो है राम और रावण के युद्ध का दृश्य दिखाया गया है। अब आगे है कि victory over Ravan the king of Lanka. यहाँ ये भी है कि लंका के राजा रावण पर भगवान राम की जो है विजय की खुशी के रूप में ये मनाया जाता है त्योहार। It marks the victory of good over evil and virtue over vice. अब आप बच्चों ये भी ध्यान रखिए, ओवर एविल ये है ना जो गुड ओवर एविल और विर्च्यू ओवर वाइस, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। मैं एक बार इसका मीनिंग भी बता देती हूँ। यहाँ पर जो गुड ओवर एविल है ना, इसका मतलब है कि बुराई पर अच्छाई, और विर्च्यू ओवर वाइस का मतलब है कि दुर्गुणों पर गुणों की विक्ट्री है जीत, यानी कि ये बन गया it marks the victory of good over evil और विर्च्यू ओवर वाइस, यानी कि यह एविल, एविल यानी कि बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है, या फिर इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि दुर्गुणों पर गुणों की जीत का, जीत की का जो है वो प्रतीक है। टेन डेज बिफोर Dussehra, Dussehra से दस दिन पहले the Ramlila is staged during the night in towns as well as cities. Dussehra से दस दिन पहले शहरों में, साथ ही साथ शहरों में भी और साथ ही साथ गांव में भी रात के दौरान रामलीला का आयोजन किया जाता है, यानी इनका मंचन किया जाता है। In Ramlilas the stories from Lord Rama's life are enacted in the form of a drama for ten days. Ramlila में भगवान राम के जीवन से संबंधित कहानियां दस दिन तक ड्रामा के रूप में खेली जाती हैं। यानी कि इसका मतलब है बच्चों कि दस दिन तक जो है भगवान राम के जीवन से संबंधित जितनी भी कहानियां हैं वो रामलीला के रूप में ही, ड्रामा के रूप में, मतलब राम, रामलीला में ड्रामा के रूप में यानी प्ले के रूप में, नाटक के रूप में जो खेली जाती हैं। Thousands of people watch and listen it with great reverence and enjoyment. Thousands of people यानी कि हजारों लोग इन्हें बड़े ही आनंद से और रेवरेंस यानी बड़े ही आदर से देखते भी हैं और सुनते भी हैं। वॉच एंड लिसन, देखते और सुनते हैं। The marriage of Rama and Sita is celebrated with great pomp and show. Ram और सीता का मैरिज, सीता का विवाह जो है वो पूरी शानो शौकत के साथ मनाया जाता है। पॉम्प एंड शो का मतलब है शानो शौकत। ओके, ये याद कर लेना, शानो शौकत के साथ मनाया जाता है। The marriage procession passes through the main streets of the city. जो शोभा यात्रा होती है विवाह की, जो शोभा यात्रा है वो शहर के मेन गलियों में से गुजरती है। The spectators line up in the streets to witness the sight. इस दृश्य की झलक पाने के लिए गलियों में जो है स्पेक्टेटर्स यानी दर्शक वो कतारों में खड़े रहते हैं। The bazaars are decorated with lights. बाजारों को लाइट से डेकोरेट किया जाता है यानी रोशनियों से सजाया जाता है। Many stalls of sweets, gift and toys are set up. बहुत सी स्वीट्स की, मिठाइयों की, उपहारों की, खिलौनों की जो है वो स्टॉल जो है वो लगाई जाती है। On the last day, a grand celebration is held in an open ground outside in outside the city. अंतिम दिन शहर के बाहर एक ओपन ग्राउंड में यानी कि एक खुले मैदान में एक शानदार, ग्रैंड मीन्स होता है शानदार सेलिब्रेशन किया जाता है, उत्सव यानी कि मनाया जाता है। Big effigies of Kumbhakarna, Ravan and his son Meghnath are set up there. बड़े बड़े पुतले, एफिगीज होता है पुतले, कुंभकर्ण, रावण और उसके बेटे मेघनाथ के बड़े पुतले वहां पर सेटअप किए जाते हैं, यानी कि वहां पर उनके पुतले लगाए जाते हैं। Men, women, women and children wear gala dresses and assemble in the ground two to three hours before sunset. Sunset होने से पहले ही, यानी कि सूर्य अस्त होने से दो या तीन घंटे पहले ही ग्राउंड में और ये हैं आदमी, औरतें और बच्चे सुंदर ड्रेसेस पहनकर इकट्ठे हो जाते हैं। आ गया समझ में बच्चों? ये कहते हैं कि सूर्यास्त होने से दो तीन घंटे पहले ही आदमी, औरतें और बच्चे सुंदर सुंदर ड्रेसेस पहनकर ग्राउंड में जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं। The whole ground hums with life. पूरा जो ग्राउंड है यानी कि सारा मैदान जो है वो जीवंत हो उठता है। Children enjoy fun and amusement. बच्चे खूब मनोरंजन करते हैं, आनंद लेते हैं। People stand in an open circle around the effigies. लोग पुतलों के चारों ओर खुले में एक खुला जो है एक सर्कल यानी कि घेरा जो है वो बनाकर खड़े हो जाते हैं। टुवर्ड्स सनसेट, सूर्य अस्त होने पर फायरवर्क्स आर लेट ऑफ, आतिशबाजी शुरू हो जाती है। Then Rama and Lakshmana come in a chariot. तब राम और लक्ष्मण रथ पर आते हैं। Rama shoots arrows on the effigies and they are set on fire. Ram जो है वो पुतलों पर बाण चलाते हैं और उनमें आग लग जाती है। Crackers and shells explode with a deafening sound. Crackers, crackers का मतलब है बच्चों यहाँ पर पटाखे। पटाखे और बम जो है वो कानों को बहरा कर देने वाली आवाज के साथ फटते हैं। Within a few minutes, कुछ ही मिनटों में, the effigies are reduced to ashes. कुछ ही मिनटों में पुतले जो है वो राख में बदल जाते हैं। After this people return home in a joyous mood. उसके बाद लोग खुशी के मूड में अपने घरों की तरफ यानी कि खुशी खुशी अपने घरों में लौट जाते हैं। Thus the festival comes to a happy ending, giving the message of victory of virtue over vice and good over evil. Thus, इस प्रकार, इस तरह, द फेस्टिवल, ये त्योहार, ये त्योहार बुराई पर अच्छाई और दुर्गुणों पर सद्गुणों की विजय का संदेश देता हुआ समाप्त हो जाता है, खुशी खुशी समाप्त हो जाता है। ठीक है, सबसे पहले आप एक बार इस पिक को ध्यान से देखिए। अब मुझे बताइए बच्चों, आपको इस पिक में क्या नजर आ रहा है? हाँ बताओ। यहाँ पर ये रावण कुंभकर्ण मेघनाथ के जो हैं वो एफिगीज हैं, इनके पुतले हैं और राम और लक्ष्मण जो है यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर वो अपने बाणों को चलाते हैं और ये जो है पुतले थोड़ी सी देर में ही राख का ढेर बन जाते हैं। ठीक है, इसमें यही मैसेज जो है वो दिया गया है कि ये Dussehra का त्योहार जो है हमें बुराई पर अच्छाई की जीत का मैसेज देता है। ठीक है, अब आगे है Dussehra celebrations of Kullu and Mysore are world famous and are major tourist attractions. Kullu और मैसूर के जो Dussehra है, उनका Dussehra पर्व संसार भर में फेमस है, प्रसिद्ध है और पर्यटकों के, टूरिस्ट के जो है अट्रैक्शन का यानी कि आकर्षण का मुख्य केंद्र है। यानी कि बच्चों यहाँ कहा गया जो कुल्लू और मैसूर में जो Dussehra मनाया जाता है वो काफी वर्ल्ड फेमस है। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। हमने इस पाठ को अच्छी तरह से रीड करना और हिंदी में ही इसको जो है इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना सीखा है। मुझे आशा है सभी बच्चों को ये अच्छी तरह समझ में भी आ गया होगा। और अगले नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके question answer, word meaning, other activities, grammar part वो सब आगे समझाने वाली हूँ। तो आप वीडियो देखते रहिए, पढ़ते रहिए। तो हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।